एक शूटिंग देख रहा था मैं, उसमें मुझे कम से कम चार से पाँच मिनट का क्लिप इंस्टाग्राम पे देखने को मिला। थोड़े से स्क्रीनशॉट छप लिए उस छाप लिए मैंने उसमें से ताकि थंबनेल में लगा दूँ। और थोड़ा सा अजय सर के फैंस को जलाओ के देख लो भाई, मैंने तो देख ली इंस्टाग्राम पे क्लिप, आपने नहीं देखी। हाँ बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग फाइट सीक्वेंस था अजय देवगन और JACKIE SHROFF का, और रोहित शेट्टी उनको गाइड कर रहे हैं। जी हाँ, थोड़ा ओल्ड हो सकता है मे बी, बट uh, मुझे थोड़ा सा डाउट है कि वो रिसेंटली, हाँ कुछ लोगों के अकॉर्डिंग ये अभी का ही शूट है। और uh, क्योंकि इन लोगों ने जो सिंघम का क्लाइमैक्स वगैरह चेंज किया है, फिल्म थोड़ी सी, कुछ लोगों का कहना है यार ये फिल्म पोस्टपोन होगी। मैं एक बात यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ जो मेरा कहना है, जो लोग बार बार पोस्टपोन की बात कर रहे हैं ना, कुछ क्रिटिक्स भी ये बात करने लगे हैं। देखो भाई एक बात है, इनका जो क्लाइमैक्स है, आ, वो जो लोग बोल रहे थे ना कि भाई पोस्टपोन होगी, लेकिन कल का अगर स्टेटमेंट देखोगे रोहित शेट्टी का, उसने क्या बोला, हमारी फिल्म दिवाली के लिए ही तो हमने डिसाइड किया है कि वो जल्दी लाने की, उसी में आपका आंसर है। तो ये नहीं बोलने की ज़रूरत है कि भाई पोस्टपोन मुझे नहीं लगता है होगी, ओके, कोई पोस्टपोन का सवाल नहीं आता यहाँ पे। ये फर्स्ट पॉइंट। दूसरा पॉइंट ये है कि जो लोग यहाँ पे बोल रहे कि भाई SINGHAM AGAIN का टीजर का कोई अपडेट क्यों नहीं आया यार। देखो मेकर्स टीजर को लेके प्लानिंग कर रहे हैं मैं मानता हूँ, लेकिन हाँ मेकर्स ढीले हैं क्योंकि इन लोगों ने एक भी पोस्टर नहीं लाया। यह डिसअपॉइंटिंग बात है, मैं मानता हूँ ये चीज़। हम बार बार क्लैश की कंपेयर नहीं कर सकते कि भाई भूल भुलैया वालों ने भी तो नहीं लाया तो इन्होंने क्यों लाना चाहिए। भाई क्यों, क्या दूसरे ने नहीं लाना चाहिए? एक ने नहीं लाया मान के चलो, क्या दूसरे का काम नहीं लाना? तुम क्या उसको थोड़ी ना फॉलो कर रहे हो भाई। अलग अलग हाइप रहता है, अलग अलग टाइम रहता है ना, प्रमोशन भी अलग अलग टाइप का रहता है, इवेंट्स होती है, तो उस अकॉर्डिंग मुझे मैं डिसअपॉइंट हूँ भाई। इन लोगों ने इतनी इतनी बड़ी स्टार कास्ट है इनकी, इन लोगों ने कुछ नहीं तो अजय का एक पोस्टर लाना चाहिए था बहुत अच्छा वाला, जिसमें SINGHAM AGAIN लिखा होगा। ये कुछ नहीं, ये ढीले लोग हैं, आपको इंतज़ार करना ही पड़ेगा। एंड ऑफिशियल अभी तो बोला जा रहा है कि शायद सिंघम का बजट 200 से लेके 250 करोड़ है। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, वीडियो को शेयर करो जितना ज़्यादा हो सके दोस्तों। Take care.